ओम शांति। आज ममा डे है, हम सभी के लिए प्रेरणा दिवस, कुछ करने की उमंग भरने का दिवस। सचमुच भाग्यवान हैं हम सभी ब्रह्मावत्स, जिन्हें मातेश्वरी जगदम्बा सरस्वती का साथ मिला, उनका सहयोग मिला, उनकी गाइडलाइन मिली। लोग तो केवल भक्ति करते ही रह गए, पर हमने उनको प्राप्त किया। वो ज्ञान की वीणा बजाने वाली, वो बाबा की, शिव बाबा की संपूर्ण आज्ञाकारी, वो इस सृष्टि पर महान योगिनी, सर्वस्व त्यागी और सभी को अपने स्नेह की छत्र छाया में शीतल करने वाली मम्मा थी। सचमुच वो माँ थी। मामा उनको बाबा ने ऐसे ही नहीं कह दिया था, उनमें मातृत्व था। सब धर्मों की सभी आत्माओं के लिए संभाव था। वो सभी को श्रेष्ठ प्रेरणाएँ देकर कमियों से, उनकी वीकनेसेस से मुक्त कराती थी। कभी किसी ने नहीं देखा होगा कि उनके मन में जरा भी किसी के लिए भेदभाव रहा हो या किसी ने उनको अपनी कमजोरियाँ सुनाई हों और वो उनके चित्त पर हो, कभी नहीं। जैसे माँ अपने बच्चों की सभी बातों को समा लेती है, वैसे ही वे भी सब वत्सों की सभी बातों को समा लेती थी। बहुत ज्यादा अंतर्मुखी थी, लेकिन उनके चेहरे पर एक दिव्य चमक, एक अलौकिक तेज, एक रूहानी मुस्कान भी सबने देखी थी। गंभीर इसलिए थी, अंतर्मुखी इसलिए थी क्योंकि वे निरंतर ही योग युक्त रहने की प्रैक्टिस करती थी। अब जब ध्यान ही निराकार परमपिता की ओर लगा हो तो बोलने का बाकी रहता ही क्या है। जो कार्य व्यवहार जिसकी उनके ऊपर जिम्मेदारी थी, 380 भाई बहनों की जिम्मेदारी थी, जिसमें कई बहुत छोटे बच्चे थे, अभी पढ़ते थे, जिनके भविष्य को उज्जवल बनाने की उनके ऊपर जिम्मेदारी थी।
उनके लिए वे अवश्य बोलती थी, लेकिन उनके बोल महावाक्य होते थे। उनके बोल सभी में उमंग उत्साह भरने वाले होते थे और उनके बोल शिक्षात्मक नहीं, लेकिन अच्छी चीज़ें सिखाने वाले होते थे। दोनों में अंतर है। तो हम सब ब्रह्मावत्स मामा के जीवन से बहुत कुछ सीख लें। महान योगिनी, पहला, बहुत बड़ी तपस्विनी, तपस्या करने की प्रेरणा ले लें उनसे। त्याग, जिन्होंने अपने लिए कुछ भी नहीं चाहा, ये त्याग की पराकाष्ठा है। मैंपन का भी त्याग हो जाए और अपने लिए कुछ भी तमन्ना शेष न रह जाए। उनका मधुरभाषी जीवन, सरल जीवन और मुख्य प्रेरणा जो हम उनसे लेते हैं, संपूर्ण पवित्रता। वो माँ थी, सब आत्माओं के लिए आत्मिक दृष्टि थी उनके पास। यही प्रेरणा हम भी ले लें। हम भी तो पूर्वज हैं, सबका कल्याण करने वाले, सभी आत्माओं के बड़े। हम भी अपनी दृष्टि और वृत्ति को आज संपूर्ण पवित्र बनाने का एक सुंदर संकल्प कर लें। वे सभी को सहयोग भी बहुत देती थी, बहुत ज़्यादा सहयोग। हम भी सबके सहयोगी बन जाएँ। सदा स्वमानधारी थी, अपने ईश्वरीय नशे में मग्न रहने वाली वो महान आत्मा थी। हम भी ऐसी ही प्रेरणाएँ आज के दिन पर उनसे ले लें और यही हमारी श्रेष्ठ श्रद्धांजलि है, यही हमारे सच्चे दिल के सुमन अर्पित हैं उनको कि हम वैसे ही बने जैसी हमारी माँ थी, यही हमारे जीवन की शोभा है। तो आइए आज हम सभी एक बार पुनः उनकी झलक अपने सामने ले आए। हम उनकी संतान हैं, हम भी उन जैसा ही बनेंगे और वो समय भी आएगा जब पुनः हमारा उनसे मिलन होगा। संगम युग का ये राज सभी को ख्याल रहे। वो जगदम्बा है, जगत से मिलेगी, तब तो गुप्त रहकर अपनी तपस्या करके जैसे अंतर्ध्यान हो गई थी, अब पुनः हम वत्सों का अपनी प्यारी माँ से मिलन होगा। यही भविष्य है, हम इसकी ओर बढ़ रहे हैं। अब हम उनको फॉलो करके आज के दिन को सफल करें और जीवन को सफल करें। ओम शांति।